Hello friends, welcome to modern classes. देखिए आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं Pipe और टंकी का नेक्स्ट टाइप पढ़ने वाले हैं और इस टाइप में जो प्रश्न के प्रकार होंगे कुछ इस प्रकार से होंगे। जब बीच में ही किसी नल को बंद कर दिया जाए या खोल दिया जाए तो इससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम बनेंगे उन सारे प्रॉब्लम को हम लोग इस वीडियो के तहत सोल्व करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। एक टब को नल ए बारह मिनट में तथा नल बी पंद्रह मिनट में भर देता है। यदि दोनों को एक साथ खोल दिया जाए और तीन मिनट बाद ए को बंद कर दिया जाए तो शेष टब को नल बी कितना समय में भर देगा, यानी कितने मिनट में भर देगा, यही आपसे पूछा जा रहा है। देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसान है, इसका आपको क्या पकड़ना है तो इसके बेसिक को पकड़ना है और बेसिक को आप अच्छे तरह से समझ रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये सब क्वेश्चन आपके लिए आसान हो जाता है। हालांकि टाइम एंड वर्क में जैसे लोग बारी बारी से काम करते हैं, छोड़ देते हैं, पकड़ लेते हैं, तो इससे रिलेटेड टॉपिक एक एक दूसरे से लगातार मिलता जा रहा है। हालांकि देखिए हम टाइम एंड वर्क को पढ़ा चुके हैं, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसका टोटल playlist में एक साथ वीडियो दिया गया है और वहाँ से भी आप देख सकते हैं, नहीं तो आप हमारे playlist में जाकर भी देख सकते हैं या आप आई बटन से भी देख सकते हैं। तीन माध्यम आपको बता दिए, जहाँ से इच्छा करे आप पूरा टाइम एंड वर्क देख लीजिएगा। तो Pipe और टंकी टोटल चैप्टर समझने में, यानी पूरा चैप्टर इसको समझने में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। देखिए इसको हम लोग क्या करते हैं, देखिए क्वेश्चन में जो बताया जा रहा है, बताया जा रहा है कि जो ए है वह बारह मिनट में भर दे रहा है, यम मिनट के लिए हम लिख रहे हैं। जो दूसरा है बी है वह पंद्रह मिनट में भर दे रहा है। चलिए हम थोड़ा छोटा लिख रहे हैं, आशा है कि आपको दिख रहा होगा। देखिए हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ थोड़ा सा यहाँ लॉजिक थोड़ा समझ लीजिए। लॉजिक क्या है, लॉजिक क्या है कि ए भी है यहाँ चालू किया गया है और बी को भी चालू किया गया है, लेकिन दोनों को एक साथ चालू तो किया गया, लेकिन तीन मिनट के बाद इसको बंद कर दिया गया। कितना, तीन मिनट के बाद। अब जो बचा का इसमें पानी भरने वाला जो काम है वो कौन भर रहा है, सिर्फ बी कर रहा है। ए क्या है, बी, और इसको हम लोग माने हैं ए। समझ पा रहे हैं, जस्ट वैसा ही काम है। चलिए हम लोग इससे निकालते हैं टोटल वर्क को, यानी इसका टोटल काम क्या है इस पानी को भरने के लिए। हालांकि देखिए यदि आप हमारा इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो थोड़ा आपको कम समझ में आएगा। हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि Pipe और टंकी का फर्स्ट वीडियो आप जरूर देखिए और वहाँ से आप टाइम एंड वर्क का भी देखें तो इसमें आपको ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। लेकिन आप टाइम एंड वर्क के विषय में कुछ नहीं जानते हैं और हमारे Pipe और टंकी के पहले वीडियो के विषय में भी कुछ नहीं जानते हैं तो इसमें आपको बहुत ही कम समझ में आएगा। चलिए देखिए यहाँ से टोटल वर्क निकालेगा इन दोनों का लेकर एलसीएम, और पंद्रह और बारह का जो एलसीएम होगा क्या होगा, यहाँ से होगा साठ, और यहाँ से देखिए बारह पाँचे साठ हो जाएगा, इसको हम डिवाइड करेंगे तो पंद्रह चौके साठ। क्या किए हैं फिर से रिपीट कर रहे हैं, पहला क्वेश्चन है इसलिए। देखिए इन दोनों का लिए हैं हम एलसीएम यहाँ लिखे हैं, बारह से डिवाइड किए हैं इस साठ को, तो साठ को जब भाग दिए हैं तो पाँच बार में गया है और पंद्रह चौके साठ, इस बात को समझ पा रहे हैं, यानी यहाँ भी भाग दिया गया है। अब थोड़ा समझिएगा यहाँ क्या दिया गया है, यह जो आता है यहाँ यूनिट प्रति मिनट भरने की क्षमता है, यानी कहने का अर्थ है कि जब ए चल रहा है टंकी तो इस टब में पाँच यूनिट प्रति मिनट के रफ्तार से पानी भरेगा। यदि जो बी है वह जब भरेगा तो चार यूनिट प्रति मिनट के रफ्तार से इसमें पानी भरेगा। इस टब की टोटल क्षमता है वह क्या है, साठ यूनिट। इसको हम टोटल वर्क मानते हैं, इस बात को ध्यान दीजिएगा। इसमें कितना पानी आ सकता है, तो साठ यूनिट पानी आ सकता है। ए है वह पाँच यूनिट के हिसाब से भरेगा, यानी प्रति मिनट के हिसाब से, जो बी है वह चार मिनट प्रति हिसाब के दर से भरेगा। इस बात को समझ रहे हैं। अब ए और बी जब दोनों को चालू किया जाता है तो वह एक मिनट में दोनों लोग भरेंगे तो कितना भरेंगे, तो पाँच चार नौ, नौ यूनिट प्रति मिनट के हिसाब से भरेंगे। इस बात को आप समझ रहे हैं। और हमसे बोला क्या जा रहा है, हमसे बोला जा रहा है कि दोनों लोग तीन मिनट तक लगातार साथ काम करते हैं, यानी तीन मिनट में जब भरा जाएगा, देखिए एक मिनट में नौ यूनिट तो तीन मिनट में क्या भरा जाएगा, नौ, नौ दूनी अट्ठारह, नौ तिरी सत्ताईस यूनिट भरा जाएगा। इस बात को समझ रहे हैं, कितना यूनिट, सत्ताईस यूनिट। याद कीजिए थोड़ा सा कि यहाँ जो वर्क है वह टोटल वर्क दिया गया है, जिसमें सत्ताईस यूनिट काम हो चुका इन दोनों लोगों के द्वारा तीन मिनट में। अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, साठ यूनिट काम में से सत्ताईस यूनिट काम को हम लोग माइनस कर देते हैं, जो बचेगा तैंतीस यूनिट काम बचेगा। और इस काम को कौन करेगा भाई, तो ध्यान दीजिएगा, जब स्टार्टिंग में चालू किया गया था तो ए और बी दोनों काम कर रहा था, तीन मिनट यानी सत्ताईस यूनिट काम हो चुका, तो तीन मिनट के बाद ए को बंद कर दिया गया और कौन कर रहा है, केवल बी कर रहा है। यानी बी कितना समय लेगा, तो देखिए बी जो लेगा वह तैंतीस को काम को करने के लिए चार के हिसाब से लेगा। अब चार से हम डिवाइड कर देंगे और आसानी से निकल जाएगा, चार आठ बत्तीस हो जाएगा, यानी आठ सही एक बटा चार। आशा है कि इस बात को आप समझ चुके हैं, इतना मिनट आएगा। आप इसको मिनट और सेकंड दोनों में पूछ रहा है तो आप इस प्रकार से कह सकते हैं कि आठ मिनट पूरा पूरा है, यहाँ देखिए आठ मिनट पूरा पूरा और एक बटा चार मिनट है, इसको सेकंड में बदलने के लिए साठ से मल्टीप्लाई और यहाँ से हो जाएगा क्या पंद्रह, यानी आठ मिनट पंद्रह सेकंड में भरा जाएगा यह जो टब है बी के द्वारा लास्ट में। आशा है कि जो हम बताने का प्रयास कर रहे हैं आप समझ चुके होंगे। ऐसा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे क्वेश्चन थोड़ा सा अलग अलग होते हुए मिलेगा, तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। यदि आप हमारा वीडियो देख रहे हैं तो लास्ट तक बने रहिएगा, तो हंड्रेड परसेंट आपके साथ हम गारंटी के साथ बात कर सकते हैं कि आपको ज़रूर कुछ ना कुछ बेनिफिट होगा। देखिए हमारा सेकेंड क्वेश्चन क्या है, दो नल किसी हौज को क्रमशः छः घंटे और आठ घंटे में भरते हैं, दोनों को एक साथ खोल दिया गया, पहले नल को कितने घंटे बाद बंद किया जाए, यानी उसको कितना घंटा के बाद बंद कर दिया जाए कि जो पूरा हौज है वह चार घंटे में भर जाए। चलिए जो बताया जा रहा है सबसे पहले हम लोग इसके विषय में लिख लेते हैं। बताया जा रहा है कि एक छः घंटा और एक आठ घंटा, उसको हम ए और बी के फॉर्मेट में मान लेते हैं, दिया नहीं है सिर्फ मान रहे हैं। ए है वह आठ घंटा हम मान ले रहे हैं, सॉरी छः घंटा, और दूसरे को आठ घंटा।
चलिए घंटा हो गए, जो बी है वह क्या है, आठ घंटा में भर दे रहा है। और उसके बाद जो कहा जा रहा है उसको हम लोग बाद में करेंगे। सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकाल लेते हैं और इनकी क्षमता निकाल लेते हैं। तो आठ और छः का क्या हो जाएगा एलसीएम, तो आठ आठ दूनी सोलह, आठ तिरी के चौबीस, यानी छः से डिवाइड करेंगे तो छः चौके चौबीस और आठ से डिवाइड करेंगे तो आठ तिरी के चौबीस। यह क्या निकलेगा, यूनिट, यूनिट प्रति घंटा निकलेगा। यह बात समझ रहे हैं। चलिए हमसे क्या कहा जा रहा है अब इस पर थोड़ा ध्यान देते हैं हम लोग। हमको बोला जा रहा है कि पहले नल को कितना समय बाद यानी कितना घंटा बाद बंद कर दिया जाए कि जो टोटल ये पानी भरने वाला काम है वह चार घंटा में पूरा हो जाए। चलिए पहले नल को बंद करना है ना, इसका अर्थ है कि चार घंटा तक यदि काम चला है हमारा तो चार घंटा तक तो बी पूरा चला होगा। समझ पाए हम क्या कह रहे हैं? हम बोल रहे हैं कि ए है उसको तो बंद करना है, चलिए उसको हम देखते ही नहीं हैं, सिर्फ हम बी को देखेंगे। इसका अर्थ यह हुआ कि चार घंटा तक यदि हमारा काम चला है तो बी तो कंटिन्यू चार घंटा तक चला होगा। बस यही समझाने का प्रयास कर रहे हैं। यदि चार घंटा तक बी चला होगा तो बी के द्वारा क्या वर्क किया जाएगा आप बता सकते हैं क्या? तो चार घंटा तक चलेगा और तीन यूनिट के हिसाब से काम करेगा तो कितना काम होगा, बारह यूनिट काम होगा। यह बात क्लियर है, बारह यूनिट काम हो चुका किसके द्वारा, यानी ये तो बात क्लियर है कि जो बी है वह केवल बारह यूनिट करेगा चार घंटा में। अब देख रहे हैं कि जो ए है वह कितना काम कर रहा है, कितना घंटा काम कर रहा है। तो देखिए टोटल चौबीस काम है जिसमें से कि बारह कौन कर दिया है, बी कर दिया है। इसका अर्थ है हम इस बात को ऐसे कह सकते हैं कि बारह इसमें से हम माइनस कर देंगे तो बारह यूनिट का हमारा काम अभी और बचेगा, जो कौन करने वाला है, ए करने वाला है। चलिए ए के लिए हम समय देखते हैं कि वो कितना समय में इस बारह यूनिट को कर सकता है। तो बारह यूनिट को देखिए यहाँ क्या है, बारह यूनिट टोटल वर्क है और चार के हिसाब से करेगा, चार तिहाई बारह, यानी तीन घंटा तक कौन करेगा, वो ए करेगा। यानी हम कह सकते हैं कि तीन घंटा के बाद हम ए को बंद कर देंगे। लेकिन ए इसमें पूछा जा रहा है, शायद उल्टा पूछा जा रहा है यहाँ कि पहले नल को कितने घंटा बाद, नहीं सही तो पूछा जा रहा है, यहाँ पूछा जा रहा है कि कितने घंटा बाद बंद कर देना है हमको, तो तीन घंटे बाद हम बंद कर देंगे। लेकिन यही हमसे पूछता कि कितना घंटा पहले बंद कर दें, तो हम क्या कहेंगे, एक घंटा पहले बंद करेंगे, क्योंकि चार घंटा तक टोटल वर्क को चलाना है हमको। लेकिन एक घंटा पहले हम क्या कर देंगे, उसको बंद कर देंगे, यानी तीन घंटा के बाद बंद कर देंगे और चार घंटा में हमारा काम क्या हो जाएगा, फाइनल हो जाएगा। आशा है कि इस क्वेश्चन को आप समझ चुके होंगे। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। नल ए किसी टंकी को दस घंटा में तथा नल बी उसे आठ घंटा में भरता है। दोनों को एक साथ खोल देने पर कितने घंटे पहले दूसरे नल को बंद कर दिया जाए ताकि जो पूरा टंकी है वह पाँच घंटा में भर जाए। देखिए जो क्वेश्चन पहला था, अब हम उसमें बताए थे कि पहले से बंद करने के लिए वैसा ही क्वेश्चन यहाँ आ गया है। इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा कैसे बनाया जाएगा इसका। हम पहले को ए मान रहे हैं और दूसरे को बी मान रहे हैं, ऐसा मान के चल रहे हैं। और बोला जा रहा है क्या कि पहले को जो पहला है वह दस घंटा में भर सकता है, जो दूसरा है वह क्या है, आठ घंटा में भर सकता है। चलिए सबसे पहले जैसा दिया है उसके अकॉर्डिंग हम उसका वर्क निकाल लेंगे, क्या वर्क होगा टोटल वर्क। तो आठ और दस का एलसीएम क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। देखिए दस चौके चालीस हो जाएगा, यहाँ आठ पाँचे चालीस हो जाएगा। इस बात को आप अच्छी तरह समझ रहे हैं, इस बात को हम जानते हैं। चलिए यहाँ देख लीजिए, यहाँ यूनिट प्रति क्या आ जाएगा, यूनिट प्रति घंटा आएगा।
यानी जो वर्क है यह किस चीज़ में निकल रहा है, यूनिट प्रति घंटा में निकल रहा है, या क्या है, टोटल वर्क है। इस बात को तो आप समझ रहे हैं। अब हमसे जैसे कहा जा रहा है वैसे हम लोग काम करेंगे। कहा जा रहा है कि आप यह बताइए कि जो दूसरा वाला नल है उसको कितना देर पहले बंद कर दिया जाए कि जो टोटल वर्क है, यानी कि टोटल जो पानी भरने वाला काम है वह पाँच घंटा में फाइनल हो जाए। चलिए इसमें क्या हमको कॉमन दिख रहा है, हमको यह दिख रहा है कि मान लीजिए हम बंद कर रहे हैं किसको, बी को बंद कर रहे हैं। इसका अर्थ है कि ए है वह टोटल वर्क में काम कर रहा है, यानी पाँच घंटा तक काम कर रहा है। तो पाँच घंटा तक काम कर रहा है कौन, ए। तो ए जब काम कर रहा है चार यूनिट के हिसाब से, तो पाँच में चार से गुणा करेंगे यानी बीस यूनिट का काम कौन करेगा, तो पाँच चौके बीस यूनिट का काम कौन करेगा, ए करेगा। अर्थात हम इस बात को कह सकते हैं कि बीस यूनिट का काम हमारा हो चुका, अब बचा कि काम कितना है, तो चालीस में से बीस यूनिट क्या हुआ, हो चुका। अब अब हमारे पास जो बचा है वर्क वह क्या है, बीस यूनिट का वर्क और बचा है, जिसको कौन करेगा, बी करेगा। चलिए बी के द्वारा जो समय लगेगा इसको हम लोग निकाल के देखते हैं ना, इसके द्वारा क्या समय लग रहा है। तो बीस यूनिट का काम है और किसके हिसाब से करना है, पाँच के हिसाब से, तो पाँच चौके बीस यानी कि चार घंटे का समय लगेगा। लेकिन एक मिनट रुकिए, अभी यहाँ हमारा पूछा जा रहा है जैसे वैसे हमको तो जवाब देना होगा ना, यानी हमको आगे से पूछता तो हम क्या कहते कि चार घंटा के बाद हम बंद कर देंगे, लेकिन हमसे पूछ रहा है क्या, लास्ट से बोला है कि आप यह बताइए कि बी को समय सॉरी काम समाप्त होने से कितना समय पहले बंद कर दिया जाए। तो इसको हम एक घंटा पहले बंद कर देंगे। क्यों? क्योंकि जो हमारा पूरा काम है वह पाँच घंटा तक चला है, लेकिन ये चार घंटा तक काम करेगा कौन, बी। तो अब हम कह सकते हैं कि जो बी है उसको एक घंटा हम पहले बंद कर देंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। ए व बी नल एक बाल्टी को क्रमशः बारह मिनट और पंद्रह मिनट भरते हैं। यदि दोनों खुले हैं और ए को तीन मिनट के बाद बंद कर दिया, मतलब बंद कर दिया जाता है, तो उस बाल्टी को भरने में आगे और कितना समय लगेगा। ध्यान से देखिएगा, यहाँ क्या बोला जा रहा है इसको थोड़ा समझिएगा। यहाँ यहाँ ए और बी दो क्या है, नल है, किसी बाल्टी को भर रहा है। कैसे भर रहा है भाई, एक पंद्रह बारह मिनट में भर रहा है, दूसरा क्या है पंद्रह मिनट में भर रहा है। यह क्या है, मिनट दिया गया है, इस बात को समझिएगा। यहाँ सबसे पहले हम लोग टोटल वर्क निकाल लेते हैं, उसके बाद जो कह रहा है उसको दोबारा देखेंगे, उसके बाद सोल्व करेंगे। यहाँ से टोटल वर्क क्या होगा, तो यहाँ से टोटल वर्क साठ हो जाएगा, बारह पाँच साठ हो जाएगा डिवाइड करने के बाद, और पंद्रह चौके साठ। इस बात को तो आप अच्छी तरह समझ रहे हैं, यहाँ तक क्लियर है। यह जो निकलेगा यूनिट प्रति मिनट निकलेगा, और यह जो निकलेगा यह क्या है, टोटल वर्क निकलेगा। जैसे कह रहा है वैसे अब हम लोग काम करेंगे। हमसे बोला क्या जा रहा है, हमसे बोला जा रहा है कि ए को तीन मिनट के बाद बंद कर दीजिए, तो बी उस बाल्टी को भरने में आगे और कितना समय लगेगा। देखिए तीन मिनट के बाद किसको बंद किया गया है, ए को बंद किया गया है। इसका मतलब जो ए है वह कितना मिनट काम किया है, केवल तीन मिनट तक काम किया है। चलिए आपको वैसे भी देखिए इसको बनाने के लिए कई तरीका है, आप जैसे बना सकते हैं। अभी आपको हम दो मेथड से सिखा रहे हैं। देखिए थोड़ा सा हम मान के चल रहे हैं ए और बी दोनों लोग जब मिलके काम करेंगे तो नौ यूनिट काम करेंगे। और यहाँ देखिए थोड़ा सा, तो इसमें बोला जा रहा है कि दोनों लोग काम कर रहे हैं लेकिन तीन मिनट के बाद ए को बंद किया जा रहा है। इसका मतलब तीन मिनट तक तो कम से कम दोनों लोग साथ काम किए हैं।
समझ पा रहे हैं? तो ए और बी यदि तीन मिनट तक दोनों लोग साथ काम किए हैं तो नौ तिरी सत्ताईस यूनिट हो जाएगा। नौ यूनिट यहाँ क्या है, प्रति मिनट के हिसाब से कर रहे हैं कौन, ए और बी। इसका मतलब तीन मिनट तक करेंगे तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस यूनिट काम हो गया है। साठ में से सत्ताईस यूनिट काम कौन कर लिया, आ, ए और बी दोनों लोग किया, तो यहाँ से बचा क्या, तैंतीस यूनिट काम। अब कौन काम करेगा, ए तो बंद हो गया ना, अब कौन काम करेगा, बी करेगा। और किस हिसाब से करेगा, तो चार यूनिट के हिसाब से करेगा। क्लियर? तो तैंतीस बटा में चार के हिसाब से करेगा तो चार आठ बत्तीस, आठ सही एक बटा चार हो जाएगा, यानी आठ मिनट। शायद ऐसा क्वेश्चन एक पहला आया, आया भी था, इसी को चलिए दो मेथड से हम लोग देख लेते हैं। ए आठ मिनट हो जाएगा और एक बटा चार का मतलब पंद्रह सेकंड हो जाएगा। चलिए ये तो हो गया हमारा एक तरीका। दूसरा तरीका भी देख लीजिए इसमें। इसमें दूसरा तरीका क्या है, हम इस बात को समझ रहे हैं कि जो ए है वह केवल तीन मिनट के बाद क्या कर दिया जा रहा है, बंद कर दिया जा रहा है। तो इसका मतलब तीन मिनट तक वह कितना काम किया होगा, कितना काम किया होगा इसको निकाल रहे हैं। तो पाँच के हिसाब से कर रहा है और तीन मिनट तक करेगा तो कितना करेगा, पंद्रह यूनिट काम करेगा। आप बता सकते हैं क्या कि साठ यूनिट काम में से कितना काम हुआ है, तो पंद्रह यूनिट का काम हुआ है। तो साठ यूनिट में से पंद्रह यूनिट को हम लोग क्या कर देंगे, घटा देंगे, यहाँ से जो बचेगा पैंतालीस यूनिट का काम। आप यह कह सकते हैं क्या कि पैंतालीस यूनिट का जो काम है वह कौन किया है, तो यह बी किया है। तो पैंतालीस यूनिट का काम यदि बी कर रहा है तो यहाँ से जो समय लगेगा क्या लगेगा, तो चार से करेंगे तो चार के चार, चार के चार, ग्यारह सही एक बटा चार हो जाएगा, यानी ग्यारह मिनट और ये पंद्रह सेकेंड, एक बटा चार का मतलब क्या, पंद्रह सेकेंड। ग्यारह मिनट और पंद्रह सेकेंड तक कौन काम किया, तो बी काम किया। लेकिन यह बात ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है कि आगे कितना समय लगेगा, इसका मतलब तीन मिनट तो पहले काम हो चुका है ना, तीन मिनट साथ में काम किया है, तो ग्यारह में से तीन घटा दीजिएगा तो आठ मिनट बचेगा क्या, समझ पा रहे हैं क्या। इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करेंगे। देखिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको देख लेते हैं। यह क्वेश्चन थोड़ा सा टेढ़ा है और इसको आपको ध्यान से समझने की ज़रूरत है। देखिए दिया है तीन Pipe ए बी सी एक हौज को छः घंटा में भर सकते हैं। दो घंटे एक साथ चलाए चलाने के बाद सी को बंद कर दिया गया और ए और जो बी है वह उसके बाद क्या किया कि सात घंटे में पूरा भर दिया। तो हौज को सी अकेला भरे तो कितना समय लगेगा। देखिए इसमें सबसे पहले इसकी भाषा को समझिए। यहाँ क्या बताया जा रहा है, बोला जा रहा है कि ए बी सी तीनों लोग जब यदि मिलके काम कर रहे हैं तो ये छः घंटा में किसी टंकी को भर दे रहे हैं। चलिए यह बात समझ रहे हैं। लेकिन हुआ क्या कि दो घंटा तक चलाया गया, कितना, दो घंटा तक। दो घंटा के बाद क्या किया गया, इस सी को बंद कर दिया गया। सी को क्या किया गया, बंद कर दिया गया। अब बोला गया कि अब ए और बी खाली चले, तो उस पीरियड में जब ए बी चला तो सात घंटा के बाद क्या कर दिया, उस आ, पानी को भर दिया। बस इतना ही बताया जा रहा है और पूछा जा रहा है कि आप बताइए कि जो सी है वह अकेला यदि चले तो उस टंकी को कितना समय भरेगा। चलिए बहुत ही आसान है, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। कैसे करिएगा, आप एक काम कीजिए, ए बी सी है वह तीनों लोग जब मिलके किसी काम को छः घंटा में कर रहे हैं, यानी पानी भरने वाला जो काम है उसको कितना देर में कर रहे हैं, छः घंटा में कर रहे हैं। यदि सी को बंद किया जा रहा है कितना समय के बाद, दो घंटा के बाद, जब दो घंटा के बाद सी को बंद कर दिया जा रहा है तो हम एक बात थोड़ा सा समझते हैं यहाँ से कि हम जब सी को बंद कर रहे हैं इसका मतलब अब आगे चार घंटा का काम है। यहाँ से आप समझने का प्रयास कीजिएगा कि छः घंटे का टोटल काम है और दो घंटा तक करने के बाद सी को बंद किया गया है। चलिए, लेकिन जब दो घंटा तक काम हो चुका, इसका मतलब आगे चार घंटा का समय काम बचा है। बस इसी बात को हम समझाना चाह रहे हैं आपको। जिस काम को ए बी सी चार घंटा में कर ले रहे हैं, मतलब आगे वाला काम ए बी सी कितना समय में करेंगे, चार घंटा में करेंगे, उसी काम को केवल ए और बी कर रहा है तो कितना समय लग रहा है, सात दिन का समय लग रहा है, सॉरी सात घंटे का समय लग रहा है। समझ पा रहे हैं क्या कॉन्सेप्ट? फिर से हम समझाने का प्रयास करेंगे। टोटल वर्क को करने में, टोटल पानी को भरने में छः घंटे का समय लग रहा है। दो घंटा तक पानी भर दिया गया, इसका अर्थ है कि चार घंटा तक अभी पानी भरना बाकी है उसमें। चार घंटे वाले काम को ए बी सी तीनों करें तो चार घंटा, और ए और बी कर रहा है तो सिर्फ सात घंटा लग रहा है। यहाँ से आप कार्य निकालिए, कार्य निकालिएगा तो क्या हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा। यहाँ से देखिएगा तो क्या हो जाएगा, चार सात अट्ठाईस, यहाँ से सात चौक अट्ठाईस। इस बात को थोड़ा समझिएगा कि तीनों लोग का जो क्षमता है वह सात यूनिट है और दो लोग का क्षमता एक यूनिट, सॉरी चार यूनिट है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो सी की क्षमता होगी वो तीन यूनिट होगा, तीन यूनिट प्रति घंटा होगा, क्योंकि यह सब जो किया जा रहा है कैसे किया जा रहा है, घंटा में किया जा रहा है। लेकिन एक बात आपको ध्यान देना होगा कि जो काम यहाँ से निकलेगा, यहाँ जो चार घंटा का काम पे हम बना रहे हैं ना, लेकिन काम कितना है, छः घंटे का काम है। इसका मतलब यह है कि जो ए वाला काम है अट्ठाईस घंटा, वह सिर्फ चार घंटे का काम है। क्या हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं, यह जो है काम सिर्फ चार घंटे का है, इसलिए क्योंकि हम चार घंटा वाला काम को ही लेकर बनाए हैं इस क्वेश्चन को। हमको क्या करवाना है, सी को जो सी से करवाना है काम, उससे छः घंटे का काम करवाना है। थोड़ा समझिएगा, अट्ठाईस घंटा सॉरी अट्ठाईस यूनिट जो कार्य है वह कितना का वैल्यू है, यह चार यूनिट का वैल्यू है। सॉरी ध्यान दीजिएगा, ऐसे नहीं समझ पाएंगे तो। चार यूनिट का वैल्यू क्या है, अट्ठाईस यहाँ बताया जा रहा है, यानी कि चार घंटे वाला जो काम है वह अट्ठाईस यूनिट बताया जा रहा है। तो छः घंटे वाला काम कैसे हम निकाल सकते हैं, बता सकते हैं क्या? ऐसे नहीं समझ रहे, देखिए ऐसे कर देते हैं। चार घंटा का काम क्या है, अट्ठाईस यूनिट है, तो एक घंटे का काम क्या हो जाएगा भाई, अट्ठाईस बटा में चार सात अट्ठाईस, सात यूनिट हो जाएगा। हमको ज्ञात क्या करना है, छः घंटे वाला काम ज्ञात करना है, तो सात गुणे छः हो जाएगा, अर्थात सात छः के बयालीस यूनिट हमारा टोटल कार्य आएगा। समझ पाए क्या, बयालीस यूनिट टोटल कार्य होगा। हम जो बताने का प्रयास कर रहे हैं, आशा है कि समझ चुके होंगे, क्योंकि देखिए थोड़ा सा इसमें भाषा को चेंज किया गया है। तो बयालीस यूनिट काम को किसके द्वारा कराना है, तो सी के द्वारा कराना है। तो इसके लिए टाइम क्या लगेगा भाई, तो बयालीस यूनिट पूरा वर्क हुआ हमारा, और तीन के हिसाब से तो तीन के तीन, तीन चौके बारह, यानी कि चौदह घंटे का समय लगेगा। आशा है कि हम आपको समझा चुके होंगे। यदि ऐसा है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि ये क्वेश्चन हम समझा पाए हैं, क्योंकि हमें लगा है कि थोड़ा सा लैंग्वेज टफ है, शायद आपको हम समझाने में सक्षम न हों।
तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। दो Pipe ए तथा बी एक हौज को क्रमशः 30 मिनट तथा 40 मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइपों को एक साथ चालू कर दिया जाता है। यदि हौज को 24 मिनट में भरना हो तो दूसरे Pipe को कितना देर के बाद बंद कर देना होगा, यानी कितना समय के बाद बंद कर देना होगा, यही आपको बताना है। यहाँ क्या है, ए और बी दो Pipe है, वह क्या क्या कर रहा है, 30 मिनट और 40 मिनट ले रहा है, 30 मिनट और 40 मिनट। इसके द्वारा आप पहले टोटल वर्क निकालिए। टोटल वर्क क्या हो जाएगा, तो 40 और 30, चार तीन बारह, यानी एक सौ बीस हो जाएगा। तीस चौके बाद एक सौ बीस हो जाएगा और चालीस तिहाई एक सौ बीस हो जाएगा। इस बात को तो आप अच्छी तरह समझ रहे हैं। अब आगे हमसे जो बोला जा रहा है इस पर हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं। बोला है कि यदि हौज को चौबीस मिनट में भरना है, चौबीस मिनट में भरना है तो दूसरे को कब बंद करना होगा, किसको बंद करना है, दूसरे वाले को बंद करना है। इसका अर्थ है चौबीस मिनट काम कराने में एक को पूरा रनिंग कराना है, यानी शुरू से लेकर लास्ट तक उसको काम कराना है। समझ पा रहे हैं? जब ए है वह शुरू से लेकर लास्ट तक काम कर रहा है तो चार यूनिट के हिसाब से करेगा, यानी चौबीस मिनट हमको काम कराना है और किसमें, चार यूनिट में। तो चौबीस चौक कितना हो जाएगा, तो चौबीस दूना अड़तालीस, ऐसे करिए चार चौके सोलह और चार दूना आठ एक नौ, छियानवे यूनिट काम होगा। हमारा वर्क क्या है, एक सौ बीस यूनिट है। चलिए एक सौ बीस यूनिट वर्क में से छियानवे यूनिट वर्क जो है वह कौन किया, ए कर दिया। बी कितना करेगा भाई, इसको देख लेते हैं। तो पहले छियानवे को माइनस करेंगे तो चार बीस चार चौबीस हो जाएगा, यानी चौबीस यूनिट का जो समय है, काम है, चौबीस यूनिट का जो बचा काम है, इस काम को कौन करेगा, बी करेगा। तीन के हिसाब से करा के देख लेते हैं हम लोग। तो चौबीस बटा में तीन, तीन आठ चौबीस, यानी आठ मिनट तक काम कौन करेगा, ये जो Pipe बी है वह काम करेगा। लेकिन थोड़ा समझिएगा, हमसे बोला क्या जा रहा है, हमसे बोला जा रहा है कि कब उसको बंद करना है, तो आठ मिनट के बाद हम बंद कर देंगे। आठ मिनट तक जो ही चलेगा, इस कितना काम कर रहा है, शुरू से, जब शुरू में दोनों को चालू करेंगे ये लास्ट चौबीस मिनट तक चलेगा, कौन, ए वाला। लेकिन बी वाला जो है वह क्या करेगा, आठ मिनट के बाद उसको हमको क्लोज करना होगा, बंद करना होगा। आशा है कि इस चीज़ को समझ चुके होंगे। देखिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। दो Pipe ए और बी किसी टंकी को क्रमशः सैंतीस सही एक बटा दो मिनट और पैंतालीस मिनट में भर सकते हैं। दोनों Pipe को खोल दिया जाता है। टंकी को ठीक आधे घंटे में भरने के लिए Pipe बी को कितना समय बाद बंद कर देना होगा। ध्यान से देखिएगा, यह भी कुछ वैसा ही क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें थोड़ा सा फ्रैक्शन दे दिया है। क्या दिया है, ए और बी दो Pipe है, पहला है वह क्या कर रहा है, सैंतीस सही एक बटा दो मिनट में भर ले रहा है। चलिए यहाँ हम लोग कर लेते हैं सैंतीस सही एक बटा दो, इतना मिनट है ना, तो हम लोग ऐसा काम करते हैं, इसको पहले क्लियर कर लेते हैं। तो सैंतीस पैंतीस दूना सत्तर, पाँच पचहत्तर बटा में क्या हो जाएगा, दो। समझ पा रहे हैं क्या, यानी ए है वह क्या कर रहा है, पचहत्तर बटा में दो समय ले रहा है, यानी इतना मिनट ले रहा है। इस बात को समझ रहे हैं। अब उसके बाद बताया क्या जा रहा है, हमसे बोला जा रहा है कि जो बी है वह पैंतालीस मिनट, बी क्या कर रहा है, पैंतालीस मिनट में भर दे रहा है। अब देखिए थोड़ा, इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमको टोटल वर्क निकालना होगा, लेकिन हम आपको बताए हैं कि टोटल वर्क निकालने के लिए जब आपको फ्रैक्शन में देता है तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज जरूर होइएगा। तो इसके लिए हम इसके हर वाले पॉइंट को हटाने के लिए हम हर वाले पॉइंट से ही मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों में। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा, और इसको करेंगे तो नब्बे हो जाएगा। चलिए इस बात को हम लोग यहाँ लिख लेते हैं तो अच्छा होगा। यहाँ क्या हो जाएगा, पचहत्तर, और यहाँ क्या हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। पचहत्तर और नब्बे का हम लोग लेंगे एलसीएम। यहाँ जो एलसीएम होगा क्या होगा, चार सौ पचास होगा। अब आपको ध्यान देना है, इसको जब हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, पचहत्तर से छः बार में जाएगा और नब्बे से करेंगे तो पाँच बार में जाएगा, नौ पाँच पैंतालीस। ठीक है, यह बात आप समझ रहे हैं। और हमको थोड़ा सा ध्यान देना है, आगे क्या बोला जा रहा है, हमसे बोला जा रहा है क्या, हमसे बोला जा रहा है कि जो काम है उसको कराना है ठीक आधे घंटे में कराना है। कितना, आधा घंटा यानी तीस मिनट में काम कराना है, तीस मिनट में। अब बताइए, और उसके बाद बोला क्या जा रहा है, इसको देख लेते हैं पूरा। बी को कितना समय के बाद बंद करना है, बी को बंद करना है, चलिए, लेकिन काम कौन करने वाला है, ए करने वाला है। ए काम करने वाला है और ए किस हिसाब से कर रहा है, छः के हिसाब से कर रहा है। लेकिन थोड़ा रुकिएगा, हम आपको एक बात बताए हैं पहले कि जब कभी भी फ्रैक्शन वाले में मल्टीप्लाई करते हैं तो जो वर्क होता है वह भी दुगुना तीन गुना हो जाता है। यहाँ दो से गुणा किए हैं तो यहाँ दोगुना हो जाएगा। तो इस वर्क को हमको क्या करना पड़ेगा, आधा करना पड़ेगा। यानी हमारा जो टोटल वर्क जनरली होगा वो क्या होगा, आधा होगा। इस बात को समझिएगा। तो तीस मिनट तक काम करना है किसको, ए को, तो तीस में छः से गुणा करेंगे तो छः तिरी अठारह यानी एक सौ अस्सी यूनिट हमारा काम हो चुका है। इसको पहले हम सोल्व कर लेते हैं तो क्या आएगा, दो से करेंगे तो दो दूना के चार और दो दूना के चार और दो पाँचे दस, यहाँ तक क्लियर है। यानी दो सौ पच्चीस यूनिट में से एक सौ अस्सी यूनिट काम हो चुका है। दो सौ पच्चीस में से एक सौ अस्सी को हम लोग कर देंगे माइनस, तो क्या बचेगा, पैंतालीस बचेगा। यानी पैंतालीस यूनिट का काम हमारा अभी बचा हुआ है। कौन करेगा, बी करेगा। तो पैंतालीस यूनिट का काम करने के लिए उसको समय क्या लगेगा, तो समय लगेगा पैंतालीस बटा में पाँच के हिसाब से करेगा, पाँच नवा पैंतालीस, यानी कितना, नौ घंटे तक, सॉरी नौ मिनट तक काम कौन करेगा, ए बी करेगा। यानी हम कह सकते हैं कि यदि वर्क हमारा टोटल तीस मिनट तक चला है तो बी है वह सिर्फ नौ मिनट के बाद हम लोग उसको बंद कर देंगे और वह जो Pipe है वह तीस मिनट में भर जाएगा, सॉरी टंकी जो है वह तीस मिनट में भर जाएगा। आशा है कि इस वीडियो के तहत जो जो भी प्रश्न आपको हम समझाने का प्रयास किए हैं टोटल आप समझ चुके होंगे। यदि ऐसा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अभी आपको कहीं भी डाउट होता है या अन्य क्वेश्चन में या इस वीडियो के तहत लेकर, तो आप हमारे WhatsApp नंबर को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लेकर वहाँ मैसेज कीजिए, हम आपको पुनः समझाने का प्रयास करेंगे। आज के लिए देखिए दोस्तों, हम लोग इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।